की बात करने जा रहे हैं बच्चों, biogeochemical cycle या जिसको हम लोग बोलते हैं न्यूट्रिएंट cycle. न्यूट्रिएंट cycle से रिलेटेड बात करेंगे। वैसे तो bio plus geo plus chemical, तो बायो मतलब क्या होता है? लिविंग। जियो बोले तो अर्थ या रॉक, सॉइल, एयर, वाटर इसी में आता है। और केमिकल, तो केमिकल की जो हम लोग बात कर रहे हैं जिसमें मिनरल्स और न्यूट्रिएंट आता है। और फिर क्या बोल रहा है? cycle. तो cycle पाथ के बारे में हम लोग बात करते हैं। तो हम लोग जो बात करने जा रहे हैं biogeochemical cycle, तो उसमें लिविंग का cycle, तो लिविंग का कौन सा cycle? तो लिविंग organism का जो है, जो लिविंग organism है, तो जो जियो बोले तो रॉक, सॉइल, एयर, वाटर इस सब में रह रहा है, तो उसका जो न्यूट्रिएंट है उसके cycle से रिलेटेड हम लोग बात करने जा रहे हैं, जिसको हम लोग क्या बोल रहे हैं? biogeochemical cycle. नहीं, उसी को हम लोग क्या बोल रहे हैं? Biogeochemical cycle. Biogeochemical cycle की अगर बात करें तो आपको बता दूं कि Environment सब कुछ हम लोग को उधार दिया है। हम लोग जो Environment से जो भी कुछ लिए हैं सारा चीज हम लोगों को Environment के द्वारा उधार दिया गया है, कि उधार ही दिया है कि लो यूज करो। और जब हम लोग जाएंगे, नहीं, जब हम लोग जाएंगे तो ए टू जेड चीज कहिए कि इस Environment को हम लोग देते चले जाएंगे, सारा कुछ Environment को रिटर्न देना पड़ जाएगा आपको या हम लोग को। तो ये जो biogeochemical cycle है, अगर गौर से देखिए तो मैंने एक लाइन आपको बताया था और मैंने बोला भी था कि सारा कहानी उसी लाइन पे आपका खत्म हो जाएगा। अगर उसी लाइन को मैं फिर से एक बार रिपीट कर दूं जो कि आपको बतलाया गया है, तो मैंने बतलाया था कि जो ग्रीन क्या हो गया, ये ग्रीन प्लांट या ग्रास, इसको खाने वाला क्या था? रैबिट। इसको खाने वाला क्या था? फॉक्स की बात कर रहे थे हम लोग। रैबिट के बाद क्या बात कर रहे थे? फॉक्स। अब फॉक्स को खाने वाला फिर क्या बोला रहा है? लायन। नहीं, तो यही जो हम लोग बात कर रहे थे, आज तेरा मेरा क्या लिखा रहा भाई, नहीं, तो ये ये जो हम लोग बात कर रहे थे, तो इसमें हम लोग ट्रॉपिक लेवल का बात कर रहे थे, टी वन है, ऐसे ट्रॉपिक लेवल छोड़िए। तो ये जो है यहाँ पे क्या है? प्लांट। ये जो प्लांट है तो सारा न्यूट्रिएंट कहाँ से लेगा? जियो से, अर्थ से। नहीं, जो प्लांट के हम लोग बात कर रहे हैं यही ना प्लांट, इस तरीके से प्लांट है, तो ये सारा चीज ये प्लांट कहाँ से लेगा? अर्थ से, एयर से। कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें, एयर से कार्बन डाइऑक्साइड ले लेता है। नहीं, वाटर प्लस मिनरल्स की जो हम लोग बात करते हैं वो कहाँ से ले लेगा? सॉइल से। वाटर प्लस मिनरल्स, ये यहाँ से ले लेता है, तब जाके ये क्या बनाता है, C six H twelve O six. तो जो मिनरल्स लिया, तो यही मिनरल्स ना रेबिट के पास आ गया, यही मिनरल ना फॉक्स के पास आया, यही मिनरल्स ना लायन के पास आया। अब क्या है कि कभी ना कभी प्लांट का पार्ट खत्म होगा, मरेगा, रेबिट भी, फॉक्स भी और लायन भी, और सबको क्या करेगा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म इसको क्या करेगा, डिकम्पोज करेगा। और जैसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म इसको डिकम्पोज करेगा तो फिर से ये क्या आ जाएगा, सॉइल में आ जाएगा मिनरल्स। तो यही तो एक cycle है, लेकिन इस cycle को कंप्लीट होने में सन का भी बहुत बड़ा रोल है, सनलाइट का भी बहुत बड़ा रोल है। इस cycle को कंप्लीट होने में सनलाइट का भी बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि लाइट एनर्जी के प्रेजेंस में ही ये काम हो सकता है। नहीं, लाइट एनर्जी के प्रेजेंस में ही ये काम हम लोग कर सकते हैं। तो हम लोग का जो है biogeochemical cycle, तो उसमें यही करना है, जब भी बात करेगा cycle का, जिस जगह से आप उठाए फिर cycle को उसी जगह क्या करना पड़ेगा आपको, रिटर्न करना पड़ेगा, तभी जाके कंप्लीट cycle की हम लोग बात करते हैं। जब भी हम लोग cycle की बात करेंगे तो जहां से आपने cycle उठाया है फिर वहीं पे cycle को क्या करना पड़ेगा आपको, रिटर्न, राइट। तो cycle को रिटर्न करना जरूरी है, cycle को रिटर्न करना उसी जगह पे जरूरी है, क्योंकि जब तक रिटर्न ना करेंगे तब तक हम लोग उसको cycle बोल ही नहीं पाएंगे। तो जब भी हम लोग cycle बोलेंगे, जब भी हम लोग cycle बोलेंगे तो जिस जगह से स्टार्ट करेंगे वहीं रिटर्न करना होगा। तो biogeochemical cycle जो मैंने अभी अभी बनाया आपको, तो उसमें क्या है, ऑटोट्रॉप भी है। ऑटोट्रॉप के अलावा जो हम लोग बात करेंगे क्या क्या था, हेटेरोट्रॉप भी था, राइट, और माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी वहां पे क्या करता है, लीड रोल प्ले करता है biogeochemical cycle में। माइक्रो organism भी था जो कि क्या करेगा, लीड रोल प्ले करेगा किसमें, biogeochemical cycle की जो बात करते हैं। तो biogeochemical cycle में सारा कुछ आएगा। सारा कुछ कहने का मतलब है कि हेटेरोट्रॉप, ऑटोट्रॉप ये सब सब यहाँ पे आ जाएगा। हेटेरोट्रॉप तो आएगा ही, और ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन की जो बात करते हैं तो वो भी किसके अंतर्गत आएगा बच्चों, biogeochemical cycle. इसी बात को आपको यहाँ दिखाने की कोशिश किया गया। ये देखिए, ये जो फिगर आपको दिख रहा है, इस फिगर में आपको क्या दिख रहा है कि ये जो ग्रीन प्लांट है, इस फिगर में ये जो ग्रीन प्लांट आपको दिख रहा है, तो ग्रीन प्लांट को खाने वाला कौन है, हार्बीवोर। हार्बीवोर को खाने वाला कार्निवोरस, कार्निवोरस को डिकम्पोज करेगा डिकम्पोजर, तो फिर कहाँ आ जाएगा, न्यूट्रिएंट पूल में आ जाएगा। यही न्यूट्रिएंट पूल से ये ग्रीन प्लांट क्या करेगा, इसको फिर से ले लेगा। नहीं, तो ये biogeochemical cycle. हम लोग को जो biogeochemical cycle में जो पढ़ना है, मेनली carbon cycle और nitrogen cycle, यही दो के बारे में बात करना है। तो carbon cycle पे आइए।
तो carbon cycle जो है, ढेर तरह का carbon cycle हो सकता है, लेकिन सब में एक ही बात होगा, घूम फिर के एक ही जगह पे आना है। सब carbon cycle में एक ही बात किया जाएगा, घूम फिर के एक ही जगह पे आना। क्या मतलब? जैसे एटमॉस्फेयर में जो कार्बन डाइऑक्साइड है या एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड की जो हम लोग बात करें बच्चों, तो जरा गौर कीजिए। तो ग्रीन प्लांट क्या करेगा? एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड को फोटोसिंथेसिस के माध्यम से ले लेगा, फिक्स करेगा। तो कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ आ गया? ग्रीन प्लांट के पास आ गया। तो एक तो है कि इसी प्लांट को आप क्या कीजिए, जमीन में गड़ा रह गया हजारों साल तक, फॉसिल फ्यूल बन गया। और जो फॉसिल फ्यूल बना, ग्रीन प्लांट जो फॉसिल फ्यूल बना, इसी फॉसिल फ्यूल्स को आप बर्न कीजिएगा तो फिर क्या बन जाएगा? कार्बन डाइऑक्साइड आ गया। तो एक cycle तो यही कंप्लीट हो गया। नहीं, अगर दूसरा cycle इसमें कंप्लीशन की बात करें तो यही क्या होगा कि कार्बन डाइऑक्साइड को कौन लिया? ग्रीन प्लांट ले लिया। और यही ग्रीन प्लांट को खा लिया कौन? एनिमल। नहीं, एनिमल जब सांस छोड़ेगा कार्बन डाइऑक्साइड हम लोग निकाल देते हैं। एक cycle ये भी हो गया। और भी cycle है कि ग्रीन प्लांट से फोटोसिंथेसिस करके कौन लिया? प्लांट। प्लांट का जो पार्ट है वो जब गिरेगा या एनिमल जो सड़ेगा गलेगा तो डेट्राइटस, और डेट्राइटस को कौन डिकम्पोज करेगा? तो डिकम्पोजर सॉइल सॉल्यूशन में डाला, और सॉइल में जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो रेस्पिरेशन करेगा तो फिर से डाल दिया। तो कोई भी पाथ को अगर गौर से देखिए तो सब पाथ कंप्लीट है आपका। तो ये किसका है? Carbon cycle की बात कर रहा है। तो हम लोग एटमॉस्फेरिक कार्बन से उठा रहे हैं, फिर वहीं पे लाके दे दे रहे हैं। तो ये क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड का cycle है। तो जरूरी नहीं कि cycle आए तो आपको ए टू जेड बात यही लिखना है। आप ऐसे भी बना सकते हो carbon cycle. देखिए आप ऐसे भी बना सकते हो कि ये ग्रीन प्लांट है, इसको खाने वाला रैबिट, इसको खाने वाला फॉक्स, इसको खाने वाला लायन। आप बस दिखा दीजिए कि इसमें कार्बन डाइऑक्साइड आ रहा है, कहां से? Environment से आएगा। अब क्या है, प्लांट गिरेगा या प्लांट जब रेस्पिरेशन करेगा तो दे दीजिए रेस्पिरेशन, क्या कि कोई भी organism रेस्पिरेशन करेगा तो ग्लूकोज तोड़ेगा, तो ये भी रेस्पिरेशन करेगा तो यही, ये भी रेस्पिरेशन करेगा तो यही, ये भी रेस्पिरेशन करेगा तो यही, ये भी एक cycle है। अब दूसरा अगर इसी में ऐड करना है आपको तो प्लांट का लीफ गिरा, प्लांट का लीफ का पार्ट गिरेगा, लीफ गिरेगा, रैबिट, फॉक्स, लायन, ये सब सड़ेगा गलेगा, तो यहीं पे लगा दीजिए माइक्रो organism.
तो ये सब क्या करेगा, रेस्पिरेशन करके फिर डाल देगा। तो कहीं से भी स्टार्ट किए, जिस जगह से आप स्टार्ट कर रहे हैं वहां पे छोड़ दीजिए तो वही एक cycle कहलाएगा। तो जरूरी नहीं कि carbon cycle आए तो आप एग्जैक्ट यही लिखो, बस दिमाग में होना चाहिए जहां से स्टार्ट किए और सही लिखना है। सही लिखना है मतलब क्या कि जो ग्रीन प्लांट है फोटोसिंथेसिस करके प्लांट में आप ले आइए कार्बन डाइऑक्साइड को, उसके बाद हेटेरोट्रॉप को आप खिला दीजिए, बोले तो एनिमल को, एनिमल को रेस्पिरेशन करवा दीजिए, ये एक cycle हो गया। ग्रीन प्लांट दबा रह गया, फॉसिल फ्यूल बन गया, वहां से निकाल के दे भी carbon cycle है। ग्रीन प्लांट का सारा गला, एनिमल सारा गला, ये जब decomposition करेगा सॉइल सॉल्यूशन में गया तो वहां से ये कर देगा। तो कहने का मतलब ये है कि जहां से आप उठाए बैक अगर वहीं को डाल दिए तो वो एक cycle कहलाएगा। तो ये हो गया carbon cycle. और भी तरह का carbon cycle आपको देखने को मिल सकता है, जैसे ये एक दूसरा carbon cycle देखिए, बात वही है, घुमा फिरा के किया हुआ है। क्या एटमॉस्फेयर में जो कार्बन डाइऑक्साइड है, ग्रीन प्लांट इसको फोटोसिंथेसिस करके लिया, यहाँ से सेलुलर रेस्पिरेशन, वो सब एनिमल सब जो भी लिया था खाया था सेलुलर रेस्पिरेशन करके, नहीं तो ये सब हो जाएगा। फिर यही फोटोसिंथेसिस करके फाइटोप्लैंक्टन, फाइटोप्लैंक्टन को खा लिया, जू प्लैंक्टन, जू प्लैंक्टन को खाया, स्मॉल फिश लार्ज फिश, ये सब रेस्पिरेशन करेगा आ गया। तो ये भी एक क्या है, carbon cycle से ही रिलेटेड बात कर रहा है। तो carbon cycle हो गया। Carbon cycle के बाद जो नेक्स्ट है हम लोग का पढ़ना है nitrogen cycle. बच्चों एटमॉस्फेयर में जो हमारा है, हमारा एटमॉस्फेयर में 78% nitrogen है, लेकिन जो भी nitrogen है वो N2 के फॉर्म में है और किसी लिविंग का औकात नहीं है, खासकर प्लांट और एनिमल, कि N2 के फॉर्म में nitrogen को ले ले। एक्चुअल में N2 के फॉर्म में जो भी nitrogen है वो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन में, इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन में, तो उसको लेना बड़ा मुश्किल है, इनर्ट है, तो nitrogen को फिक्स करना होगा। Nitrogen cycle में मेन स्टेप क्या आ जाता है, nitrogen को फिक्स करना। और nitrogen जो होता है एसेंशियल कंपोनेंट में आता है। मैंने बताया आपको चार कंपोनेंट एसेंशियल होता है, जिसमें बताया था सी, एच और ओ और एन, कोन, सी एच ओ एन कोन, ये एसेंशियल कंपोनेंट है। यही nitrogen का डिफिशियंसी हुआ था तो प्लांट बेचारा इंसेक्ट खाने लग गया, मजबूरी में प्लांट आखिर मरता क्या ना करता, तो इंसेक्ट खाने लग गया। Nitrogen एसेंशियल होता है लाइफ को जीने के लिए, nitrogen एसेंशियल होता है डीएनए के लिए, nitrogen एसेंशियल है आरएनए के लिए, nitrogen एसेंशियल है प्रोटीन के लिए। तो कहीं से भी nitrogen तो देना ही पड़ेगा। है भी ज्यादा Environment में 78% nitrogen है, बट इस फॉर्म में है कि हम लोग उसको ले ही नहीं पाते। हमारे लिए कहिए कि वेस्ट है 78%, डायरेक्टली हम लोग ले ही नहीं सकते उसको, nitrogen को। तो इस nitrogen को क्या करना होगा, फिक्सेशन, nitrogen को फिक्स करना होगा, लेने लायक बनाना पड़ेगा। तो जो nitrogen fixation की बात करते हैं तो जो N2 के फॉर्म में, तो N2 के फॉर्म में तो इसी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ट्रिपल बॉन्ड होगा nitrogen. तो आपको nitrogen fixation करवाना होगा। Nitrogen fixation में करवाया क्या जाता है? Nitrogen fixation में एक एक करके ये बॉन्ड तोड़ा जाएगा। जैसे ये बॉन्ड एक टूटेगा तो ये इधर हाइड्रोजन को जोड़ दिया जाएगा, फिर एक बॉन्ड तोड़ेगा, फिर एक हाइड्रोजन को इधर जोड़ दिया, इधर भी जोड़ दिया, फिर एक बॉन्ड तोड़ेगा, नहीं तो फिर यहाँ पे क्या करेगा, हाइड्रोजन को जोड़ देगा। तो एक तरह से देखिए तो तीन तीन गो हाइड्रोजन जुड़ गया, मतलब एन क्या बना दिया, NH3 ammonia. तो इसी बात को बोलता है nitrogen का फिक्सेशन। इसी चीज को क्या बोला जाता है, nitrogen का फिक्सेशन। तो nitrogen का फिक्सेशन की जो बात करें, जो N2 के फॉर्म में जो nitrogen है उसको कन्वर्ट कर देना किसमें, ammonia में। N2 के फॉर्म में जो है उसको ammonia में कन्वर्ट करना nitrogen fixation कहलाता है। तो जो nitrogen fixation है इसमें आपको बता दूं कुछ bacteria के पास कैपेसिटी है N2 को ammonia में कन्वर्ट करने का, और कुछ ब्लू ग्रीन अलगी है जिसके पास कैपेसिटी है, जिसको साइनोबैक्टीरिया के नाम से भी हम लोग जानते हैं। नहीं तो ये भी bacteria ही है, अलग बात है, उसको हम लोग ब्लू ग्रीन अलगी भी बोल देते हैं, बट ब्लू ग्रीन अलगी बोलना गलत है। टू किंगडम क्लासिफिकेशन था तब ब्लू ग्रीन अलगी बोलते थे तो काम चल रहा था, लेकिन अब तो bacteria प्रोकैरियोट का अलग कर दिया और ये ब्लू ग्रीन अलगी, अलगी का तो अलग कहानी है, ये अलगी प्लांटी में आ गया, bacteria मोनेरा में रख दिया गया। तो क्या है कि जो bacteria की बात करेंगे, bacteria में कौन कौन सा bacteria है जो nitrogen fixation का कैपेसिटी रखता है, तो उसमें आपको नाम याद रखना होगा rhizobium, rhizobium, aerorhizobium, azospirillum, Frankia, clostridium. नहीं, ये सब क्या है, nitrogen को फिक्स करने वाला bacteria, एजोटोबैक्टर bacteria है। लेकिन nitrogen को तो फिक्स किया, लेकिन ब्लू ग्रीन अलगी में जो बात करें तो इसमें आता है एनाबीना, एलुसेरिया, नॉस्टॉक। नहीं, ये सब क्या है, राइस फील्ड इस सब में मिलेगा नॉस्टॉक। तो ये सब ब्लू ग्रीन अलगी है जो nitrogen का फिक्सेशन करता है। बच्चों इसी में जो है एजेटोबैक्टर, जो एरोबिक bacteria होता है, एजेटोबैक्टर को क्या बोला जाता है, एरोबिक bacteria. और जो क्लोस्ट्रीडियम की हम लोग बात करते हैं ये होता है एन एरोबिक bacteria. तो ये दोनों याद रखिएगा, दोनों क्वेश्चन पूछा हुआ है, एजेटोबैक्टर एरोबिक और क्लोस्ट्रीडियम एनएरोबिक bacteria. कुछ nitrogen fixation symbiotic associate करके करता है लिग्यूमिनस प्लांट से। याद होगा आपको लिग्यूमिनस प्लांट के रूट नोड्यूल में राइजोबियम होता है, नहीं राइजोबियम को फूड भी मिल जाता है, रहने के लिए जगह मिल जाता है, अब बदले में वो nitrogen फिक्स करके दे देता है। नहीं तो कहने का मतलब कि सिम्बायोटिक एसोसिएशन है, दोनों का, दोनों का फायदा है। तो यहाँ पे ये हो जाता है। तो nitrogen fixation के बाद ammonia, तो ammonia भी जनरली देखा गया कि प्लांट जल्दी ले नहीं पाता है उसको, तब फिर किया जाता है Nitrification.
Nitrification में ammonia को nitrate में कन्वर्ट किया जाता है। Nitrification किसको बोलेंगे? तो ammonia टू nitrate, वो कहलाता है Nitrification, nitrate. तो nitrate में जो कन्वर्ट करेंगे, ammonia को nitrate में जो कन्वर्ट करेंगे तो वो कहलाएगा Nitrification. और इसको दो स्टेप में किया जाता है, इसको दो स्टेप में कन्वर्ट करेगा तब जाके प्लांट लेने लायक होगा। तो कुछ क्वांटिटी जो nitrate का है वो सॉइल में रह जाता है या आ जाता है, किधर से? इलेक्ट्रोकेमिकल या फोटोकेमिकल प्रोसेस से आ जाता है। और कुछ क्वांटिटी जो है nitrate का एब्जॉर्ब कर लिया जाता है किसके द्वारा? प्लांट के द्वारा। जैसे ये जो फिगर आपको दिख रहा है ये पूरा nitrogen cycle का फिगर है। तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया, एटमॉस्फेयर में हमारे पास nitrogen कितना है? अठहत्तर परसेंट है। तो nitrogen को फिक्स करने वाला bacteria चाहिए, nitrogen fixing bacteria, या नहीं तो blue green algae, Anabaena, Nostoc, Eleutheria, ये सब जो बताया, तो यही क्या करेगा? Nitrogen को फिक्स करेगा। तो जो N2 के फॉर्म में nitrogen था, N2 के फॉर्म में nitrogen को किसमें कन्वर्ट कर देगा? Ammonia में, NH3 ammonia में कन्वर्ट कर दिया। और जैसे दूसरा बताया, यहां से लेके ammonia से लेके यहां तक जो आया, इस प्रोसेस को बोलता है Nitrification. Nitrification. और Nitrification जो है इसमें दो स्टेप है। इसी Nitrification में एक नाइट्रोसोमोनास ग्रुप आता है, एक नाइट्रोबैक्टर ग्रुप आता है। नाइट्रोसोमोनास क्या करता है? Ammonia को nitrite में कन्वर्ट करता है और nitrite को nitrate में कन्वर्ट करता है नाइट्रोबैक्टर। दो ग्रुप अलग अलग bacteria का है जो इसको कन्वर्ट कर देता है, नहीं। और जब nitrate के फॉर्म में आता है तभी जाके प्लांट के लिए अवेलेबल होता है, अब प्लांट इसको ले सकता है। और एक बार प्लांट के पास आ गया तब तो ये कंज्यूमर के पास आएगा ही, क्योंकि प्लांट को खा लिया रेबिट, रेबिट को खा लिया फॉक्स, फॉक्स को खा लिया नहीं, तो कंज्यूमर के पास आ जाएगा, मैक्रो कंज्यूमर। अब क्या है कि प्लांट का पत्ती गिरेगा, टहनी गिरेगा, नहीं, एनिमल का भी बहुत सारा रेमिनेंस निकलेगा, तो वहां पे कचरा बनेगा, कचरा बनेगा तो वही डेट्राइटस जो bacteria है, माइक्रो organism सब है, इसको फिर से अमोनिफिकेशन करवा देगा, बोले तो ammonia में कन्वर्ट कर देगा। और जो फिर से अमोनिफिकेशन करवाता है तो यहाँ पे भी कुछ ग्रुप bacteria का है, जैसे बेसिलस भल्गिलेरिस, बेसिलस भल्गिलेरिस ग्रुप है, नहीं और भी बेसिलस ग्रुप का आता है जो इसको क्या करेगा, जो डेट्राइटस है, जो सर गल रहा था उसको कन्वर्ट कर दिया किसमें, ammonia में फिर कर, कर दिया, तो इसको हम लोग बोलते हैं अमोनिफिकेशन। तो अमोनिफिकेशन फिर करवा दिया, तो सॉइल ammonia में फिर से डलवा दिया, तो इसी प्रोसेस को क्या बोल दिया, अमोनिफिकेशन। प्लस क्या होता है, जो सॉइल nitrate है तो कुछ ग्रुप ऐसा भी है bacteria का जो फिर से एटमॉस्फेयर में कन्वर्ट कर देगा, कुछ ग्रुप ऐसा भी है जो फिर से क्या करेगा, इसको एटमॉस्फेयर में कन्वर्ट कर देगा। जो एटमॉस्फेयर में कन्वर्ट करेगा तो इस ग्रुप का नाम दिया जाता है डीनाइट्रिफिकेशन।
क्या करता है? Denitrification. थायोबेसिलस नाइट्रिफिकेंस नाम का bacteria है, थायोबेसिलस नाइट्रिफिकेंस या सूडोमोनास नाइट्रिफिकेंस नाम का bacteria है जो सॉइल में जो nitrate है इसको कन्वर्ट कर देता है फिर से किसमें? N2 के फॉर्म में। तो जहां से लिए थे फिर देखिए पहुंचा दिए, लेकिन एक लाइन अभी भी अनटच है, वेट एंड ड्राई डिपोजिशन। जो थंडरिंग होता है, जो तड़का चमकता है, नहीं बोलता बिजली चमक रहा तड़का, तो उसमें भी बहुत ज्यादा एनर्जी है जो nitrogen को तोड़ देता है और ammonia में कन्वर्ट करवा देता है। क्लियर है? तो मेन जो प्लांट ले पाया कहां से ले पाया? ये nitrate के फॉर्म में ले पाया। तो देखिए फिर से कर रहे हैं atmospheric nitrogen, atmospheric जो nitrogen है तो उसको लेने लायक बनाया जाता है। कौन बनाएगा? Bacteria. Bacteria में दो ग्रुप, या यूं कहिए कि bacteria है और एक है साइनोबैक्टीरिया या ब्लू ग्रीन अलगी जिसको हम लोग बोलते हैं। ये दोनों मिलके क्या करेगा? atmospheric nitrogen को फिक्स करेगा। तो इसी बात को बोलते हैं nitrogen fixation. तो यहीं पे दो ग्रुप की बात कर रहे हैं हम लोग, यहीं पे क्या कर रहे हैं? दो ग्रुप की बात कर रहे हैं इस प्रोसेस में, और एक बोल रहे हैं इसमें bacteria है, नहीं तो bacteria में ढेर सारा bacteria है। फिर bacteria को भी डिवाइड किया जाता है, aerobic bacteria, anaerobic bacteria, this that. तो bacteria में कुछ नाम आपको याद रखना पड़ेगा, नहीं ऐसे तो आपको याद होना ही चाहिए। Bacteria में जो रख रहा है कुछ नाम, जैसे एक नाम rhizobium, rhizobium R I जोबियम, नहीं, दूसरा एजो एस पाई, P I R I एस्पायरुलम, नहीं ये भी है, और भी है फ्रैंकिया, क्लोस्ट्रीडियम, ईटीसी कर देते हैं, E T C, E T C. ये तो हो गया कौन? Bacteria. लेकिन कुछ मैं क्या बोल रहा हूं, ब्लू ग्रीन अलगी, शॉर्ट में लिखते हैं बी जी अलगी है जो ये काम करता है nitrogen fixation का। तो ब्लू ग्रीन अलगी में कुछ नाम आपको याद रखना पड़ेगा। तो ब्लू ग्रीन अलगी में एनाबिना, एना बी ए ई ना, एल्यूसेरिया, नहीं, नॉस्टॉक, नॉस्टॉक कहां मिलता है? फ्लडेड राइस फील्ड में, ईटीसी इसमें भी कर दीजिए। ये सब क्या करता है? Atmosphere में, atmosphere में जो N2 के फॉर्म में nitrogen है, इस N2 nitrogen को क्या करेगा? NH3 में कन्वर्ट कर देगा, ये ग्रुप कर देता है। नहीं, उसके बाद मैंने बताया Nitrification, तो Nitrification में आपको याद रखना है Nitrification प्रोसेस दो स्टेप में होता है। एक ग्रुप है नाइट्रोसोमोनास और दूसरा ग्रुप है नाइट्रोबैक्टर। तो एक ग्रुप जो नाइट्रोसोमोनास है ये, तो यहाँ भी कुछ bacteria आता है, कुछ नाइट्रोबैक्टर वाला bacteria आएगा, तब जाके nitrate में कन्वर्ट करता है। अब जाके प्लांट इसको ले पाएगा, अब प्लांट इसको क्या करेगा, अपटेक कर लेगा, ले लेगा। और एक बार प्लांट में चला गया तब तो ये आपका चला गया फूड चेन में। एक बार प्लांट ले लिया तो कहाँ चला गया, फूड चेन। तो फूड चेन से आप कंज्यूमर को दे दीजिए, तो कंज्यूमर में भी आप बांट सकते थे, जैसे प्लांट को खाने वाला रेबिट, फॉक्स, लायन, तो यहाँ कंज्यूमर में मैक्रो कंज्यूमर, ये कौन सा कंज्यूमर है, macro, M A C R O, ये कैसा कंज्यूमर है, M A C R O, macro consumer है। नहीं, अब वहां पे जब सड़ेगा गलेगा, यहां आएगा डेट्राइटस, लीटर फॉल होगा यहाँ, तो डेट्राइटस जो सराएगा गलाएगा, यहां पे आएगा माइक्रो कंज्यूमर। इस जगह पे डेट्राइटस से ले लेगा माइक्रो कंज्यूमर, यहां पे आएगा। और जो माइक्रो कंज्यूमर है, bacteria है, इसको सराएगा गलाएगा, तो जो कुछ bacteria है जो क्या करवा देता है, अमोनिफिकेशन, फिर से ammonia में कन्वर्ट करवा देगा। नहीं, अमोनिफिकेशन कहलाता है। और अमोनिफिकेशन जो करवाता है तो यहां भी कुछ bacteria होता है, जैसे थायोबेसिलस, थायो बेसिलस ग्रुप का ये सब होता है जनरली, बेसिलस डी Nitrification, नहीं, थायोबेसिलस डी Nitrification, इसमें ये ग्रुप आ जाता है। सूडोमोनास होता है कुछ, स्यूडोमोनास डी नाइट्रिफिकेंस, नहीं, ये सब ग्रुप है जो कहां पे आ रहा है, डीनाइट्रिफिकेशन मतलब डेट्राइटस जो था, डेट्राइटस को तोड़ देता, फिर से सॉइल ammonia में डाल दिया, नहीं तो ये इस तरह से चलता है। लेकिन यहां जो nitrate है, nitrate जो nitrate है, हम लोग इसको अमोनिफिकेशन ना बताए बच्चा, नहीं ये दोनों bacteria हम यहाँ का लिख दिए, थोड़ा सा गलती हो रहा है मेरे से। ये डीनाइट्रिफिकेशन वाला bacteria ये नहीं, थायोबेसिलस डीनाइट्रिफिकेशन, और ये अमोनिफिकेशन की जो बात कर रहे हैं तो यहाँ भी बेसिलस ग्रुप ही आता है, लेकिन दूसरा ग्रुप है बेसिलस का, यहाँ भी बेसिलस ग्रुप आता है। अब जगह नहीं है तो मैं इस पे लिख दे रहा हूं। तो इसमें जो आता है जैसे बेसिलस भलगिलेरिस, बेसिलस क्या करेगा, भलगेरिस, नहीं और भी बेसिलस ग्रुप का आता है, तो ये इस तरह से ये काम चलता है। तो कहने का मतलब है कि nitrogen का फिक्सेशन एसेंशियल है, और जब nitrogen फिक्स करेगा तभी जाके कहिए कि डीएनए बनेगा, तभी जाके आरएनए बनेगा, तभी जाके प्रोटीन की बात करेंगे। Phosphorus cycle, क्या हो गया बच्चा? ट्वेल्व में नहीं पूछेगा, लेकिन मेडिकल में उठा लेगा, मेडिकल में उठा देगा। प्लांट फिजियोलॉजी में मिनरल न्यूट्रिशन हटा दिया है, लेकिन वहीं पे डिटेल में पढ़ना था आप लोग को। Nitrogen fixation वहाँ नाइट्रो हुआ कैसे नहीं, nitrogen fixation बताना था जो बता दिए। अब जाके रीडिंग मार लीजिएगा, छूटेगा कुछ नहीं, टेंशन फ्री रही है, हम अपने नहीं छोड़ते हैं। देखिए मेरा आदत है पहले मेन मेन टॉपिक निकाल देना, जो भी मेन टॉपिक है, तो मेन टॉपिक सब आपका निकला हुआ है, है ना। हाँ वहां भी बताया है, तो मेन मेन टॉपिक आपका निकल चुका है। अब तो सिलेबस डन होने किसका कगार पे है। और बाद में हम वैसा टॉपिक रखते हैं जहां से थोड़ा क्वेश्चन कम आए। अलग बात है ecology इस बार फंस गया आपका, एक्चुअल में ये निकाला था हमको कब, आप छुट्टी उस आसपास हमको निकाल दे। लेसन सबसे लास्ट में पढ़ाते थे, लेकिन मजबूरन उस समय इवोल्यूशन हमको निकालना पड़ गया, अटेंडेंस कम था, नहीं उस समय हमको यही स्टार्ट करना था, तब तक तो कब निकल जाता। तो क्या है कि देखिए सब लोग सारा सिचुएशन देखते हुए ना, जब कोरोना जैसे टाइम में मेरा सिलेबस नहीं फंसा, अब क्या फंसेगा। कोरोना में भी सिलेबस पूछ लीजिएगा उस बैच का जो भी है, अच्छे से निकाल के दिए सिलेबस, है ना। जबकि सब लोग का क्लास तक बंद हो गया था, क्लास तो अपना भी बंद था, फिर भी सिलेबस निकाल के दिए थे। हाँ लाइव में चले गए थे, कुछ दिन लाइव में रहे, जब तक बंद रहा लाइव में रहे। ऑफलाइन में देखिए बेसिक कॉन्सेप्ट पहले से क्लियर था बच्चे को, और जब खुला था तो फिर भी निकाले नहीं, लाइव में चले गए थे हम, तो क्या करता, लाइव में ही देना था। तो मेरा लाइव तो आज से नहीं है, बहुत पहले से है, 2014 से इस मोड में है। 2014 से प्रोजेक्टर ये सब ले लिए थे, लेकिन सारा कुछ प्रोजेक्टर पे नहीं होता था, उस समय होता था बोर्ड पे। अब प्रोजेक्टर से दिखाने उखाने का, जैसे कभी कुछ दिखाना रहे तब, ये तो कहिए कि प्रोजेक्टर पे कंप्लीट आ गए थे हम 2019 में, लॉकडाउन से जस्ट पहले इस पे कंप्लीट आ गए थे, तब हम बोर्ड पे लिखना बंद कर दिए, व्हाइट बोर्ड पे। इस पे लिखते हैं, इस डिस्प्ले हो जा रहा है। और ये मोड हम एक्चुअली देखे कि एल एन में सारा कुछ मेरे पास था। एल एन का हम एक लेक्चर देख रहे थे, एक टीचर का आया था, तो देखिए क्या रे, उसमें बस क्या क्या था, प्रोजेक्टर की जगह टीवी लगा हुआ है, जैसे कंकरबाग सेंटर पे जो हम लगाए हैं उसका देखिएगा, और लिखता है टीचर इधर ही फेस, हमको जाता है कि हम मेरा फेस हमेशा बच्चों की तरफ रहेगा, नहीं, आप इस पे लिखने पे क्या होता है, हम इधर लिख रहे हैं, बच्चा लोग उधर गाना गा रहे हैं। ये फ्रंट फ्रंट टू फ्रंट हो गया ना, आमने सामने एकदम हम लोग बात कर रहे हैं, है ना। तो इसी में है कि थोड़ा सिस्टम और डेवलप किया जा सकता है, जैसे वो डेस्क को हम यहाँ रख दें, इसको थोड़ा नीचे कर दें, इसको थोड़ा ऊपर कर दें, तो आपको लगेगा कि हम स्क्रीन के सामने में है, नहीं समझे। यहाँ क्लासरूम बड़ा है तब ना हम थोड़ा कोना में घुस जा रहे हैं, नहीं तो ये छोटा रहता तो ये यहीं रहता है, बगल में रहता है यहीं पे। तो ये सब है, नहीं तो सिस्टम ये बहुत दिन से डेवलप है। तो कोरोना में भी हम निकाले, आराम से निकाले। बस कोरोना में एक गलती कर गए, वहां पे हमको एगो फ्री बैच डालना था, जैसे फिजिक्स वाला सब डाला तो सब हिट कर गया। वन सर पूरा बायोलॉजी एक बार में वन शॉट। क्या कि बच्चा पूरा पढ़ नहीं रहा है, अब सोच रहा है जी जो है सीख ले, जो है थोड़ा बहुत <laughs> हम्म, ये भी बात है। आप लोग देखते कहाँ है जो ग्रो करेगा? <laughs> आप लोग तो देखते ही नहीं हो, खाली मेरा स्टूडेंट जितना है उतने देख लेना, उतने में हम हिट कर जाएंगे, दूसरे का तो बात छोड़ दीजिए। प्रॉब्लम कहाँ आता है जानते हैं? वीडियो ऑन किए, दो मिनट देखे, छोड़ दिए, वीडियो यूट्यूब प्रमोट ही नहीं करेगा, वो सोचेगा कंटेंट अच्छा नहीं है, वो डाउन चला जाएगा। अब वो अलग चीज़ है कि अब हम पैसा दे के प्रमोट करा दें तो आप लोग किस दिन काम आइएगा। आप लोग को तो चाहिए कि नहीं भी मन है चला के छोड़ दीजिए, चल रहा है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि सर शॉर्ट्स देखने में नेटे खत्म हो जाता है, बचता ही नहीं तो क्या देखेंगे आपका। हाँ, तो ये चीज हो जाता है। खैर, और गूगल पे अपना फीडबैक जरूर डाल दीजिएगा। हाँ, तो बहुत लोग डाल दिए, जो नहीं डाले डाल दीजिए। गूगल पे डायरेक्ट जाना, होम बायोलॉजी क्लासेस आएगा, उसमें फीडबैक फीड कर देना। phosphorus cycle पे आता है, देखिए एक लाइन का है phosphorus cycle, ज्यादा कुछ नहीं। फास्फोरस के बारे में याद कीजिए, nitrogen और फास्फोरस। तो nitrogen बताया था, nitrogen लिमिटिंग फैक्टर होता है ओशियन में। ओशियन में क्यों लिमिटिंग हो गया? क्योंकि वहां nitrogen fixation वाला bacteria सब कम रहेगा, जो भी आएगा लैंड के थ्रू आएगा, तो वहां लिमिटिंग फैक्टर हो जाता है। और फास्फोरस जो आता है वो रॉक से आता है, रॉक। अब छोटा लेक है तो रॉक का पानी उसमें कहां से आएगा? तो फास्फोरस लिमिटिंग फैक्टर होता है लेक में। तो फास्फोरस भी एसेंशियल है।
क्योंकि हम लोग जो डीएनए और आरएनए की बात करते हैं तो उसमें क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोटाइड। और न्यूक्लियोटाइड में तीन बातें, शुगर, बेस, फॉस्फेट। बिना फॉस्फेट का डीएनए नहीं होगा, आरएनए नहीं होगा। अब मान लीजिए कोई ऑर्गेनिज्म के पास डीएनए नहीं है, आरएनए नहीं है, तो गैप, organism गैप, मतलब न्यूक्लियोटाइड का कमी होगा तो डीएनए रेप्लिकेट नहीं कर पाएगा, सेल का डिवीजन नहीं कर पाएगा, ग्रोथ नहीं हो पाएगा। तो फास्फोरस भी एसेंशियल है। फास्फोरस फास्फोलिपिड बोले तो मेम्ब्रेन में भी जरूरत है, बोन के लिए भी जरूरत होता है, टीथ के लिए, प्रोटोप्लाज्म में हमारा फास्फोरस कॉन्स्टिट्यूएंट है। लेकिन मेन जो सोर्स है फास्फोरस का वो क्या है? रॉक। रॉक के वेदरिंग से ही फास्फोरस आएगा, नहीं फास्फोरस। तो इसीलिए मैंने बताया कि फास्फोरस की जो बात कर रहे हैं वेदरिंग ऑफ रॉक से आएगा। तो इसका जो cycle है ये वाला पहले देखिए, तो रॉक जो वेदर होगा तभी जाके फास्फोरस आएगा, और जो फास्फोरस आएगा कहाँ? सॉइल में आ जाएगा। लेकिन जो सॉइल से फास्फोरस को अपटेक किया जाता है, प्लांट ले पाता है ऑर्थोफॉस्फेट के फॉर्म में, ऑर्थोफॉस्फेट। ये जो प्लांट लेगा तो ऑर्थोफॉस्फेट के फॉर्म में प्रोड्यूसर के पास, प्रोड्यूसर से कहाँ आएगा? कंज्यूमर। कभी तो मरेगा, कभी तो प्लांट का गिरेगा लीफ उफ टहनी, और डिकम्पोजर इसको फिर डिकम्पोज करके सॉइल में डाल देगा, ये cycle पूरा हो गया। नहीं, कुछ फास्फोरस पानी के बहाव से नदी में चला जाता है, नाला में चला जाता है, तो वेदरिंग ऑफ रॉक से होगा और ऑर्थोफॉस्फेट के फॉर्म में प्लांट इसको ले पाता है। तो इसी चीज को यहाँ भी दिखा है कि वेदरिंग ऑफ रॉक से आया, कुछ पानी में निकल लिया, कुछ प्लांट ले लिया, और एक बार प्लांट के पास आ गया तो कंज्यूमर तो इससे लेगा ही लेगा, कंज्यूमर इसको ले लेता है। नहीं, कंज्यूमर कभी मरेगा, प्लांट कभी सड़ेगा गलेगा मरेगा, तो डिकम्पोजर इसको डिकम्पोज कर देगा, लीचिंग कर देगा। नहीं, और जब भी लेगा किस फॉर्म में? ऑर्थोफॉस्फेट के फॉर्म में इसको अपटेक किया जाता है। और एक बार प्लांट में पानी में चला गया तो वहां से फाइटोप्लैंक्टन ले लेगा, फिर जू का प्लैंक्टन ले लेगा, this that, सारा बात आपको पता है। तो ये एक phosphorus cycle के बारे में मैंने बताया, क्लियर है? तो ये phosphorus cycle हो गया, phosphorus cycle खत्म। अब एक बायोम के बारे में जरा सा हम लोग को बात करना है, बायोम कि बायोम क्या होता है। हम लोग जो है बायोम से रिलेटेड बात करेंगे। ऐसे तो बायोम का समराइज फॉर्म में एक ही पेज में है, पीछे एक पेज दिया हुआ है बायो का समरी, लेकिन बायोम में देखिए सारा कुछ नहीं करना है, सारा कुछ करने बैठिएगा पगलाने लग जाइएगा। तो जितना अंडरलाइन करूंगा बस उतना ही कीजिएगा, ज्यादा करने का आपको जरूरत नहीं है बायोम। जितना भी अंडरलाइन कर दूंगा बस बायोम में उतना ही कीजिएगा, उससे ज्यादा नहीं करना है। क्लियर? तो बायोम में आते हैं, देखिए बायोम क्या है, लार्ज इकोसिस्टम जो होता है लार्ज इकोसिस्टम जो होता है उसी को हम लोग क्या बोल देते हैं? बायोम। जो लार्ज इकोसिस्टम है उसी को क्या बोल दिया जाता है? बायोम। नहीं, लार्ज इकोसिस्टम। अब लार्ज इकोसिस्टम में जैसे टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में जो बायोम है, एक्वेटिक इकोसिस्टम होता है, तो ये सब क्या है? बायोम, बड़ा इकोसिस्टम। और ये जो डिसाइड होता है एल्टीट्यूड और लेटीट्यूड के बेसिस पे बाउंड्री ऑफ बायोम डिसाइड होता है। बायोम का बाउंड्री कौन डिसाइड करता है? एल्टीट्यूड और लेटीट्यूड। एल्टीट्यूड बोले तो हाइट और लेटीट्यूड बोले तो डिस्टेंस। मैंने बता रखा है एल्टीट्यूड हाइट कहाँ से? सी सरफेस से हाइट की बात कर रहा है, और लेटीट्यूड बता रखा है डिस्टेंस कहाँ से? इक्वेटर से डिस्टेंस डिसाइड करेगा। आपका एनसीईआरटी का ये फिगर है, वैसे तो ये डायरेक्ट ये जहां से फिगर एनसीईआरटी उठाया वहीं से हम भी उठाए हैं, तो एनसीईआरटी थोड़ा काट छाट के फिगर दिया है और मैं डायरेक्ट वही फिगर दे दिया। ये फिगर बड़ा इंपॉर्टेंट है, इस फिगर से आपको क्वेश्चन पूछ सकता है, लेकिन इस फिगर को समझिए पहले। देखिए ये वाई एक्सिस है, ये क्या दिखा रहा है? वाई एक्सिस, और इधर क्या दिखा रहा है? ये एक्स एक्सिस दिखा रहा है। वाई एक्सिस में टेम्परेचर दिखा रहा है, तो कहां से स्टार्ट किया? माइनस फिफ्टीन, ठीक, फिर ये बढ़ते जाएगा जीरो, फिर आगे बढ़ते गया फिफ्टीन, फिर इसी तरह से बढ़ते बढ़ते थर्टी डिग्री सेंटीग्रेड। लेकिन ये जो है एवरेज टेम्परेचर बोला है, a annual mean temperature, annual, annual मतलब एक साल का, मीन बोले तो एवरेज टेम्परेचर की बात कर रहा है। नहीं, एक साल में जैसे यहाँ पे पटना का ये जो है, तो अभी क्या ठंडा पड़ रहा है, अभी ठंडा पड़ रहा है, अभी टेम्परेचर डाउन होते जा रहा है। अभी हम लोग को लग रहा है कि जैसे रात का टेम्परेचर फिफ्टीन सिक्सटीन डिग्री पे आ जा रहा है, देखिएगा बिना चादर के नींद नहीं आ रहा, कंबल ओढ़ना पड़ रहा है, थोड़ा सा पाँव वहाँ बाहर रहे तो फिर नींद नहीं आएगा ठीक से, पूरा गर्माहट चाहिए। तो टेम्परेचर डाउन हो रहा है, धीरे धीरे टेम्परेचर डाउन होते होते आठ डिग्री नौ डिग्री पे आ जाएगा जब पूरा कड़ाके की सर्दी, और उसी में तनिसन हवा चल जाएगा तो कहेंगे कि इससे तो लहरी आ गया भाई, मोटा मोटा जैकेट पैकेट निकाल लेंगे। नहीं, शीत का लहर, शीतलहरी, तो वही तो होता है। तो कहने का मतलब क्या है, टेम्परेचर अभी कम है, लेकिन यही गर्मी में चले जाइए, कितनों पंखा चला देते हैं कोई फर्क नहीं पड़ता, पसीना चूते रहता है। नहीं तो गर्मी में एसी फिर चाहिए। तो कहने का मतलब है अर्थ का टेम्परेचर की मैं बात कर रहा हूँ, एनुअल मीन टेम्परेचर अर्थ का। अब अर्थ पे जो हम लोग बात कर रहे हैं या कोई बायोम, बड़ा बायोम की जो बात कर रहे हैं, तो क्या है कि कहीं बर्फे जमा है तो कहीं यह टेम्परेचर ज्यादा है। तो एनुअल मीन टेम्परेचर जो लिया जाता है, एवरेज टेम्परेचर अर्थ का जो देखा गया तो माइनस फिफ्टीन के आसपास ही होता है एवरेज।
इसीलिए यहाँ से उठाया माइनस फिफ्टीन से, ठीक। और ऊपर यहाँ तक एवरेज टेम्परेचर की बात कर रहा है, सालों का एवरेज। उधर जो एक्स एक्सिस में दिया है ये दिया प्रिसिपिटेशन, बोले तो रेनफॉल, एनुअल रेनफॉल, कि साल में कितना रेनफॉल हो रहा है, ये पचास, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, नहीं ढाई सौ, तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ, इस तरह से बढ़ता जा रहा है। क्या सेंटीमीटर नहीं, रेन, रेनफॉल को देखा गया। अब देखिए, अब बायोम को जो बांटा, तो जैसा कि मैंने बोला एल्टीट्यूड और लेटीट्यूड के बेसिस पे इसके बाउंड्री को डिसाइड किया गया। तो सबसे पहला बायोम जो आपको दिख रहा है ये वाला, जिसको मैं कवर करता हूं, जिसको बोल रहे हैं डेजर्ट। क्या हम लोग बोल रहे हैं? डेजर्ट। एकदम पूछेगा डेजर्ट। तो देखिए डेजर्ट की जहां बात कर रहे हैं, ये वाला पोर्शन डेजर्ट है। तो जरा गौर कीजिए, डेजर्ट में क्या हो गया? डेजर्ट किसको हम लोग बोलते हैं? जहां बारिश कम हो। तो बारिश कम हो तो एक्स एक्सिस हटा दिया इधर, बारिश कम, जहां का टेम्परेचर ज्यादा, तो बारिश कम टेम्परेचर ज्यादा, तो सबसे कम बारिश और टेम्परेचर ज्यादा, इसी को तो बोलता है डेजर्ट। इसी को क्या बोल दिया? डेजर्ट। तो डेजर्ट बायोम आसानी से हम लोग पहचान सकते हैं, डेजर्ट आसानी से पहचान सकते हैं। एक होता है टुंड्रा। टुंड्रा का मतलब होता है जहां हमेशा बर्फ जमा रहे, जहां का बर्फ जमा रहेगा तो गारंटी है टेम्परेचर क्या होगा, निगेटिव में हो जाएगा। तो एनुअल मीन टेम्परेचर जो यहाँ है, देखिए निगेटिव की ओर जो लेके चला गया, तो गारंटी है ये क्या कहलाएगा, टुंड्रा। तो टुंड्रा भी पहचानना बड़ा आसान है, टुंड्रा भी पहचानना आसान है। तो आर्टिक एंड एल्पाइन टुंड्रा है, इसी को बोलता है टुंड्रा हो गया। तो डेजर्ट में ध्यान रखना है क्या, बारिश कम टेम्परेचर ज्यादा, और टुंड्रा में क्या टेम्परेचर कम, निगेटिव में टेम्परेचर होना चाहिए। तो एकलौता बायोम है जहां निगेटिव टेम्परेचर दिया है, एवरेज मीन टेम्परेचर। एक होता है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, नाम ही है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, अलग बात है रेन हटा के आपको देगा ट्रॉपिकल फॉरेस्ट। तो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में बात करें तो रेन फॉरेस्ट नाम ही है, तो सबसे ज्यादा रेन यहीं पे होता है, सबसे ज्यादा बारिश यहीं पे होता है। तो ये हो गया ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट की ये बात कर रहा है, ये भी पहचानना बड़ा आसान है। ये तीन को पहचान लीजिएगा तुरंत में, डेजर्ट बारिश कम टेम्परेचर ज्यादा, टुंड्रा निगेटिव में टेम्परेचर, और ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट बारिश सबसे ज्यादा। ये तीन तो आसान है पहचानना। अब थोड़ा सा दूसरे पे आते हैं, तीन तो हम लोग ऐसे ही पहचान जाएंगे। नेक्स्ट जो हम लोग को पहचानना है, जैसे ग्रासलैंड, तो ग्रास, ग्रास क्या होता है, छोटा प्लांट। छोटा प्लांट कहाँ होगा, तो जहां बारिश थोड़ा थोड़ा होगा, जहां बारिश थोड़ा थोड़ा, मान लीजिए जहां बारिश ढेर होता वहां छोटा प्लांट होगा तो डूबिए जाएगा, और डूब जाएगा तो मर जाएगा।
तो जहाँ बारिश थोड़ा थोड़ा, तो डेजर्ट के जस्ट बगल में थोड़ा थोड़ा बारिश स्टार्ट हो जाएगा। तो ये वाला जो है ये क्या कहलाएगा, ग्रासलैंड। नहीं, ये टेम्परेचर भी देखिए इसका क्या है, ज्यादा, तो टेम्परेचर ज्यादा तो टेम्परेट, टेम्परेचर ज्यादा तो टेम्परेट, ग्रासलैंड। ग्रासलैंड भी पहचानना आसान हो गया। प्रॉब्लम फंसता है बच्चे का ये दोनों में, ये दोनों में पता नहीं चलता है कौन क्या है। तो इसको याद रखने का जस्ट तरीका, कॉन्सेप्ट नहीं, तरीका। ये ब्रॉड है, ब्रॉड है तो ब्रॉड लीफ फॉरेस्ट, और ये नैरो है, नोकीला है, कोना बना हुआ है, नॉर्दर्न कोनिफेरस फॉरेस्ट। कोना से कोनिफेरस और ब्रॉड से ब्रॉड, नहीं, जस्ट ये याद रखने का तरीका बताया। तो तरीका में आए तो ये वाला ब्रॉड है, तो टेम्परेट ब्रॉड लीफ, देखिए यहाँ भी लिखा है ब्रॉड लीफ, तो ब्रॉड में ब्रॉड ला लेना है और कोना में कोनिफेरस घुसेड़ देना है। क्लियर हो गया? इससे आपको याद रह जाएगा। मेडिकल में अगर क्वेश्चन पूछेगा तो क्या करेगा, एक दो को लेबल करके दे देगा, बाकी ए बी सी डी कर देगा, बोलेगा कौन क्या है। समझ में आया कैसे क्वेश्चन आएगा? दूसरा क्वेश्चन जो पूछेगा, बोल देगा डेजर्ट बायोम किसको ओवरलैप कर रहा है, पहला नहीं, दूसरा क्वेश्चन ये पूछेगा बायोम ओवरलैपिंग है कि नहीं, तो देखिए ओवरलैप कर रहा है कि नहीं, ओवरलैप कर रहा है कि नहीं, ये सब क्या है, ओवरलैपिंग कैरेक्टर है, तो बायोम ओवरलैपिंग कैरेक्टर होता है। तीसरा क्वेश्चन बायोम में ये आएगा कि पूछ देगा डेजर्ट बायोम किससे ओवरलैप कर रहा है, देखिए एक से मात्र कर रहा है, मात्र एक ग्रासलैंड से। इसी तरह से टुंड्रा मात्र एक से कोनिफेरस, नोकीला नोकीला। इसी तरह से ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट एक ही से कर रहा है, ब्रॉड लीफ। नहीं, जो जो पिकुलियर टाइप का है, जो आसानी से पकड़ा है, उस सब एक के को ओवरलैप कर रहा है। देखिए ये एक, ये एक, वो एक, बाकी जो अंदर में तीन गो है, तीनों तीनों को ओवरलैप करेगा। इसको छोड़ दीजिए तो कोई भी एक को ले लीजिए, बाकी तीन जो बचा तीन साइड से ओवरलैप करेगा। जैसे टेम्परेट, टेम्परेट ओवरलैप किसको कर रहा है, डेजर्ट। टेम्परेट ओवरलैप किसको कर रहा है, टेम्परेट ब्रॉडलीफ फॉरेस्ट को। टेम्परेट ओवरलैप किसको कर रहा है, कोनिफेरस। चलिए इसमें आइए, ब्रॉडलीफ ये किसको कर रहा है, टेम्परेट किसको कर रहा है, कोनिफेरस, और उधर उसको कर रहा है। ये किसको कर रहा है, देखिए ये देखिए टुंड्रा को कर रहा है, इसको कर रहा है, इसको कर रहा है, तो बीच में तीन को बचा तो तीनों को करेगा, तीन तीनों को करेगा, नहीं ओवरलैपिंग। तो ध्यान रखना, तुरंत में याद हो जाएगा। अब ये जो बायोम है, तो यही बायोम को मैं जस्ट एक आपको यहाँ पे दिखाया गया है पूरे वर्ल्ड मैप पे कि कहाँ पे किस किस तरह का बायोम आपको मिलेगा। जैसे इस कलर का जो है तो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट, तो एक झलक सिर्फ देखने के लिए। सबाना बायोम थोड़ा सा येलो टाइप में दिखाया है सबाना वाला में। फिर उसी तरह से डेजर्ट, ये सब एरिया डेजर्ट का है। उसी तरह से फिर चैपेरल, रेड वाला एरिया चैपेरल बायोम का है। तो ये जस्ट एक झलक देखने के लिए दिया हुआ है, वैसे तो आपके नोट्स में है तो फालतू का है, इसलिए कि ब्लैक एंड व्हाइट आ गया होगा, कुछ बुझाया नहीं होगा।
आइए अगला, टुंड्रा। टुंड्रा पे अगर हम लोग बात करें, टुंड्रा बायोम, जरा सा बात करते हैं हम लोग टुंड्रा बायोम। तो टुंड्रा बायोम को अगर देखना है तो टुंड्रा बायोम ऐसा दिखता है। टुंड्रा बायोम को अगर देखिएगा तो देखने में ये इस तरीके का टुंड्रा बायोम आपको दिखेगा। तो ये जो बायोम आपको दिख रहा है ये क्या किसका है? टुंड्रा। टुंड्रा बायोम के बारे में कुछ चीज याद रखना होगा, सब नहीं, कुछ चीज जो अंडरलाइन करूंगा वही कीजिएगा, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। पहला चीज यहाँ पे टिम्बर लाइन आपको याद रखना है। टिम्बर लाइन होता है line behind which tree are not found, line जिसके बियॉन्ड ट्री नहीं मिलता है तो उसको बोलता है टिम्बर। टिम्बर मतलब होता है लकड़ी, गट्ठर नहीं, लकड़ी वाला बायोम। तो लाइन वैसा लाइन जिसके आगे ट्री नहीं मिलेगा उसको बोलता है टुंड्रा। यहां का जो सॉइल होता है टुंड्रा का, तो टुंड्रा क्या, टेम्परेचर डाउन, हमेशा बर्फ से ढका रहता है, आइस रहता है। और वैसा सॉइल जो सालों भर बर्फ से ढका रहता है उसका नाम है परमाफ्रॉस्ट। परमाफ्रॉस्ट नहीं, होल ईयर बर्फ से जमा रहता है, तो ये याद रखना। थर्टी, छत्तीस सौ मीटर हाइट पे होता है हिमालय में, अल्पाइन टुंड्रा मिलता है, याद नहीं रखना है। एनुअल रेनफॉल जनरली नहीं पूछता है, याद नहीं रखना है। ये जो बायोम है इसको बोला था विदाउट ट्री या ट्रीलेस बायोम के नाम से भी जाना जाता है। कौन? टुंड्रा। नहीं, और यहाँ पे जो ट्री एंड सर्फ्स होता है ये अब्सेंट होता है टुंड्रा बायोम में, इसीलिए इसका नाम दिया था आर्टिक डेजर्ट के नाम से भी जाना जाता है टुंड्रा। नहीं, यहाँ फ्रेग्जाइल बायोम है, मोस्ट फ्रेग्जाइल बायोम होता है, मतलब आसानी से डिस्टर्ब करने वाला बायोम होता है ये। वेजिटेशन आपको याद रखना होगा, यहाँ लाइकेन, मॉस और ग्रासेस आपको मिल जाएगा। एनिमल में मन करे तो फॉक्स और रेंडियर, ये दो कम से कम याद रखिए, और पोलर बियर, माइग्रेटरी बर्ड भी कर लेंगे। ठीक, tundra done. Next biome northern, northern coniferous जो हम लोग बात कर रहे थे, नहीं, ये जो बायोम है ऑल्सो नोन है टाइगा, टाइगा नाम से जाना जाता है। ये है यही बायोम, देखिए यही बायोम है नॉर्दर्न कोनिफेरस की जो हम लोग बात कर रहे हैं टुंड्रा के बाद नेक्स्ट, तो ये बायोम है कौन सा? नॉर्दर्न कोनिफेरस या टेम्परेट कोनिफेरस भी बोला जाता है इसको। देखिए कहाँ रहेगा याद नहीं रखना है, डिस्ट्रीब्यूटेड कहाँ कितना हाइट पे रहेगा, अल्टीट्यूड लेटीट्यूड इसका याद नहीं रखना है, एनुअल रेनफॉल याद नहीं रखना है, लेकिन थोड़ा सा एनुअल रेनफॉल बढ़ गया है लेकिन याद नहीं रखना है। ठीक, एवरेज जो विंटर की बात करें तो इससे पहले टुंड्रा में निगेटिव में चला गया था, यहाँ छह डिग्री सेंटीग्रेड, समर में ट्वेंटी तक चला जाता है। एवर ग्रीन टेम्परेट फॉरेस्ट कहाँ रहेगा? हिमालय रीजन इस सब में मिलता है। वेजिटेशन इसका पूछता है आपसे, पाइन नहीं, देवदार, सैप्रेसी, कम से कम ये तीन वेजिटेशन आपको इसमें याद रखना होगा। पाइन, देवदार, सैप्रेसी यहाँ का वेजिटेशन हो जाता है। एनिमल में यहाँ पे मिलेगा आपको डियर, रैबिट सब इसी में मिलेगा, स्क्वायरल, इंसेक्ट, स्नैक, लिजार्ड ये सब इसी बायोम में मिलता है।
Next temperate deciduous, temperate deciduous, temperate deciduous forest को देखेगा या बायोम को देखेगा तो ऐसा ही दिखता है। ये टेम्परेट डेसिडुगस का, ये जो बायोम दिख रहा है अभी टेम्परेट डेसिडुगस बायोम का हम लोग बात कर रहे हैं। टेम्परेट डेसिडुगस में आइए, सारा कुछ आपको नहीं करना है। वेजिटेशन आपको याद रखना होगा, ब्रॉड लीफ फॉरेस्ट के नाम से भी जाना जाता है। ओक यहाँ का प्लांट स्पीसीज है, मैपल, ये सब प्लांट स्पीसीज यहाँ पे हो जाता है। नॉट करके लिखा है tree shaded with leaves in autumn and bear again in spring. Tree जो है इस बायोम का ऑटम रीजन में क्या करता है, गिरा देता है लीफ को, और फिर से लीफ को स्प्रिंग सीजन में फिर से लीफ को ले आता है। ये एनिमल में अगर आए इसमें तो रैबिट इसमें आ जाएगा, डियर आ जाएगा, स्क्वायरल आ जाएगा, ये सब। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, देखिए रेन फॉरेस्ट नाम ही दिया रेन फॉरेस्ट, तो रेन क्या होगा, ज्यादा होगा, जंगल टाइप का होगा, जो प्योर जंगल जंगल हम लोग बोलते हैं यही है। आपको झरना तरना दिख जाएगा। हम लोग का जो असम है, वेस्ट बंगाल है, फिर उधर चले जाइए, उम, साउथ साइड केरल, ये सब जो है तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट ये सब यहाँ पे देखने को मिल जाएगा आपको। नहीं, ये बायोम में आइए, इक्वेटोरियल रीजन पे होता है अराउंड अर्थ। इंडिया में ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट कहाँ मिलता है, तो ईस्टर्न हिमालय रीजन में मिल जाएगा, वेस्टर्न घाट। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट कहाँ मिलेगा, अभी अभी बताया, असम, वेस्ट बंगाल, केरल, अंडमान, ये सब में मिलता है इंडिया में tropical rain forest. Main feature इसमें क्या है, लार्ज अमाउंट में क्या होता है, एनुअल रेनफॉल। नहीं, 200 से 300 सेंटीमीटर पर ईयर यहाँ रेनफॉल होता है, तो बहुत ज्यादा हो गया। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट जो है रिच होता है फ्लोरा एंड फ्यूना से, सबसे घना फॉरेस्ट माना जाता है। नहीं, डाइवर्सिटी भी बहुत ज्यादा मिलता है। Highest species of plant and animal are found, तो डाइवर्सिटी यहाँ सबसे ज्यादा होता है। टेम्परेचर, फ्लोरा और फ्यूना, फ्लोरा बोले तो प्लांट स्पीसीज की बात करता है, फ्यूना मतलब एनिमल, पूरा प्लांट को मिला के फ्लोरा, पूरा एनिमल फ्यूना टर्म यूज होता है, फ्लोरा एंड पूरा एनिमल। हाँ, वेजिटेशन में हाँ प्लांट के लिए ही आ जाता है कि जो प्लांट सब ग्रो कर रहा है वेजिटेशन उसको बोल दिया जाता है, टर्म यूज होता है फ्लोरा एंड फूना। क्लाइमेट यहाँ का वार्म मिलेगा, ह्यूमिड मिलेगा। वेजिटेशन में आइए, डिप्थेरोकार्पस, सोपिया ढेर सारा मिलता है इसमें। आपको इस बायोम में पैरासिटिक प्लांट सब भी मिल जाएगा। पैरासिटिक प्लांट जैसे कस्कुटा हो गया, भिस्कम हो गया, लॉरेंथस हो गया, सेंटेलम, सेंटेलम बोले तो चंदन, ये सब भी मिलना स्टार्ट हो जाता है यहाँ, ठीक। उसके बाद आगे आइए, ट्रॉपिकल डेसिडुगस फॉरेस्ट में आइए। ट्रॉपिकल डेसिडुगस फॉरेस्ट, तो ट्रॉपिकल डेसिडुगस फॉरेस्ट में आइए तो एनुअल रेनफॉल ये सब इसमें याद नहीं रखना है, वेजिटेशन केवल याद रखेंगे। साल है, टिक है, तेंदुआ, चिरौंजी, खैर नहीं, चेपेर सब ट्री का नाम है, है ना, प्लांट सब का नाम। चेपेरल बायोम, चेपेरल नहीं, चेपेरल बायोम में अगर आइएगा तो चेपेरल बायोम आपको ऐसा दिखेगा। देखिए ये है चेपेरल, ये बायोम आपको जो दिख रहा है ये कैसा दिख रहा है, चेपेरल बायोम की बात कर रहा है। चेपेरल बायोम में जो आपको याद रखना है ये ड्राउट रेसिस्टेंट स्पीसीज मिलेगा, नहीं प्लांट एंड एनिमल का फाउंड इन बायोम, मतलब हीट रेसिस्टेंट, ड्राउट रेसिस्टेंट बोलिए या हीट रेसिस्टेंट। ब्रॉड लीफ होगा, चौड़ा लीफ होगा, ब्रॉड लीफ एक साथ है, ये कोमा नहीं होगा यहाँ, नहीं। फायर रेसिस्टेंट प्लांट आपको इसमें मिल जाएगा, फायर रेसिस्टेंट, जल्दी आग नहीं लगता इस बायोम में। एनिमल में मूल, डियर, नहीं, ये सब मिलेगा। ट्रॉपिकल सवाना में आ जाइए, सवाना बायोम, सवाना ये है, स्कैटर ट्री दिखेगा, ग्रासलैंड में स्कैटर ट्री सवाना कहलाता है। ये जैसे ग्रास, इसमें ट्री सब दूर दूर रहेगा, तो यही बायोम को क्या बोला जाता है, सवाना। नहीं तो सवाना, ट्रॉपिकल सवाना बायोम की जो बात करें तो साउथ अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया इस सब में होता है। ट्रॉपिकल ग्रासलैंड के नाम से भी जाना जाता है। रेनफॉल सीजनल होता है, बहुत ही ज्यादा होता है। ये जो बायोम है, grass are found with few scatter tree, ये लाइन याद रखिएगा इसका, सवाना का। वेजिटेशन, <clears throat> इसका वेजिटेशन छोड़ दीजिए, ट्री में आइए, एकेसिया याद रखना है, जिजिपस, यूकेलिप्टस इसी का है, प्रोपिस भी याद रख सकते हैं, प्रोपिस। एनिमल में इसमें जिराफ सब मिलेगा, जेबरा, जिराफ, एलिफेंट इसी बायोम में मिलता है। ग्रासलैंड बायोम में आइए, ग्रासलैंड तो नाम से क्लियर है, ग्रासलैंड पूरा क्या होगा, पूरा ग्रास की बात करेगा। ग्रासलैंड बायोम में क्या बात करेगा, पूरा ग्रास से रिलेटेड बात करेगा। ये ग्रास है, तो ग्रासलैंड बायोम में आइए तो ये हो गया ग्रासलैंड। ग्रासलैंड में कुछ नाम याद रखना होगा, जैसे प्रेरिस नॉर्थ अमेरिका याद नहीं रखेंगे, पंपा साउथ अमेरिका याद नहीं रखेंगे, लेकिन स्टेप्स याद रखेंगे, एशिया, यूरोप और एशिया में मिलता है। नहीं, एक ये याद रखेंगे। डेजर्ट बायोम में आइए, नाम ही है डेजर्ट, क्या है, कैक्टस, ये सब कैक्टस।
नहीं, झाड़ीदार बायोम नहीं, जहां पे पानी नहीं के बराबर होगा। तो ये इसमें आइए डेजर्ट बायोम, तो पानी एनुअल रेनफॉल बहुत ही कम होगा, नहीं के बराबर होगा, नहीं 25 सेंटीमीटर से नीचे होगा डेजर्ट बायोम का। फ्लोरा एंड फ्यूना मतलब प्लांट और एनिमल बहुत ही कम मिलेगा। डेजर्ट बायोम जो है North Africa, Thar, Gobi, Tibet, Asia, ये सब में मिलेगा। जैसे सहारा नॉर्थ अफ्रीका, अफ्रीका का है, तिब्बत, गोबी, थार कहाँ पे मिलता है? एशिया में। गोबी डेजर्ट कोल्ड डेजर्ट का नाम है। गोबी डेजर्ट किसको बोलता है? Cold desert. और सहारा जो बोला जाता है hot desert, Sahara hot desert. नहीं, हायर बायोडाइवर्सिटी जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट था तो उसमें डाइवर्सिटी ज्यादा क्यों मिलता है? तो due to undistributed environment and have long evolutionary time, constant and predictable environmental with less seasonal variation. ये सब करने का जरूरत नहीं। देखिए बायोस्फीयर, लास्ट बायोस्फीयर तीन होता है, आपको पता है, लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर और ये चैप्टर हमारा क्लोज। अगला चैप्टर जो है, अगला चैप्टर में घुसिए। देखिए एक लास्ट में एक पेज आपको दिया होगा, ये वही है जो अंडरलाइन हम आपको उधर कराए उसी को यहाँ समराइज फॉर्म में दिया हुआ है, समरी है। देखिए यहाँ पे एक चैप्टर आपका हटा हुआ है एनवायरमेंटल इशू, तो इसको मैं, इसको मैं हटा रहा हूं, पहले जो पढ़ना है वो पढ़िए। एनवायरमेंटल हटाइए, डाइवर्सिटी पे आएंगे हम लोग, मात्र दो क्लास, परसों आपका, परसों के बाद एक और, नहीं कल तो है ही, कल परसों, परसों खत्म ecology, बृहस्पतिवार को खत्म। ये सब हटा देना है। चलिए स्टार्ट करेंगे हम लोग बायोडाइवर्सिटी। ecology का लास्ट चैप्टर आपका क्या है? बायोडाइवर्सिटी। चलिए स्टार्ट कर रहे हैं इसको, खत्म कैसे करेंगे? बायोडाइवर्सिटी में भी टाइम लगेगा, दो क्लास लगता है, कल और परसों, कल और परसों, दो दिन। परसों आपका हम ecology डन करके दे रहे हैं परसों। और अगर डिजीज बोलिएगा तो जब तक उधर बायोटेक एक सप्ताह, इस सप्ताह में डन हो सकता है।
अब मर्जी आप लोग की। हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, पहले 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 इसको खत्म कर लें, पहले इसको खत्म कर लें, फिर डिजीज भी किया जाएगा। क्या चीज? एनवायरमेंटल इशू तो बाद में कर देंगे, पहले जो पढ़ना है वो देखिए, जहां हटाया से सीबीएसई जो अभी हटा दिया, ठीक है, बिहार बोर्ड अपना सिलेबस देगा। अब बिहार बोर्ड किसको फॉलो करता है? दे नहीं दिया, वो पुराना दिया है, नया दिया क्या है? नया वाला जो आएगा ना उसमें हटा हुआ रहेगा। क्या कि भारती भवन के बुक में अभी पॉल्यूशन है, जैसे एनसीईआरटी पुराने में है, नया में हटा दिया। क्लियर? बोलिएगा हम पढ़ा देंगे, हमको इशू नहीं है, लेकिन पहले जो सिलेबस में उसको कर लीजिए, फिर बोलिएगा अलग से दो क्लास लगता है पॉल्यूशन में तो दे देंगे दो क्लास। समझ में आया? पहले जो सिलेबस में उसको कवर कीजिए, उसके बाद हमको बोलिएगा हम कर देंगे, कोई इशू नहीं है। देखिए हम नहीं घबरा रहे, हमको तो सालों भर पढ़ाना है, घबरा रहे हैं आप लोग। घबराता कौन है? आप लोग घबरा रहे हैं। तो वही तो हम भी बोल रहे हैं, हम कहाँ बोल रहे हैं नहीं। तो आप आइएगा तो हम पढ़ाएंगे, सिंपल सा चीज है। लेकिन पहले जो है वो कर लेते हैं। मात्र दो क्लास इसमें लगता है इस चैप्टर में, बायोडाइवर्सिटी में। एनवायरमेंटल का भी दो ही क्लास, मैक्सिमम जाएगा तो तीन, मैक्सिमम तीन नहीं तो दो एनवायरमेंटल में। लेकिन इसमें बायोडाइवर्सिटी दो ही क्लास का चीज है। एक्चुअली याद करने का चीज है, कुछ चीज अंडरलाइन करना रहता है इसमें, देखिएगा ना अभी आएगा। बायोडाइवर्सिटी में जो बात करें नेचुरल रिसोर्स, नेचुरल रिसोर्स पे हम लोग बात करेंगे, nature and natural resource, just introduction दे रहे हैं। तो नेचुरल रिसोर्स इस सब की बात करेंगे। तो नेचुरल रिसोर्स में क्या आता है? बायो मतलब हो गया लिविंग, डाइवर्सिटी मतलब विभांतरण, अलग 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 एरिया में अलग अलग तरह के फ्लोरा एंड फ्यूना मिलेगा, या सीधे बोले तो प्लांट और एनिमल मिलेगा। तो डाइवर्सिटी पहले भी बता चुके हैं, नहीं तो लिविंग के डाइवर्सिटी पे बात कर रहे हैं, बात नहीं बचा। नेचुरल रिसोर्स की बात करें, नेचुरल रिसोर्स, तो नेचुरल रिसोर्स में आता है जैसे ऑक्सीजन जो नेचर हम लोग को दिया है, land, soil, water, forest, animal, animal और सॉइल माइक्रो ऑर्गेनिज्म। क्या आता है? सॉइल माइक्रो ऑर्गेनिज्म। ये सब किसमें आता है? नेचुरल रिसोर्स में आता है। ये जो नेचुरल रिसोर्स बताया है, कुछ नेचुरल रिसोर्स इसमें हाइड्रोस्फीयर में होगा, कुछ लिथोस्फीयर में होगा, नहीं, और कुछ एटमॉस्फेयर में होगा। जैसे ऑक्सीजन, ये सब जो बात की कहां से लेगा? एटमॉस्फेयर से, नहीं, वहीं से हम लोग क्या लेते हैं? नेचुरल रिसोर्स। नेचुरल रिसोर्स का क्लासिफिकेशन किया गया है, इसको दो भाग में बांटा गया है। एक इनएग्जिस्टेबल रिसोर्स बोला जाता है, जो कभी नहीं खत्म होगा, और एक बोला जाता है एग्जॉस्टेबल, जिसको यूज करने पे खत्म हो जाएगा। तो इनएग्जॉस्टेबल जो कभी खत्म नहीं होने वाला रिसोर्स, जैसे solar energy, wind power, tidal power, air, geothermal energy, ये सब कभी ना खत्म होगा। अलग बात है क्वालिटी को हम लोग इफेक्ट कर सकते हैं, जैसे एयर के क्वालिटी को हम बर्बाद कर सकते हैं, नहीं, लेकिन खत्म कभी नहीं होगा। ये सब है नेचुरल रिसोर्स में इनएग्जिस्टेबल। लेकिन एक है एग्जिस्टेबल। एग्जिस्टेबल वो रिसोर्सेस कहलाता है जो आने वाले समय में खत्म हो जाएगा। लेकिन एग्जिस्टेबल को दो ग्रुप में बांटा है, एक है जिसको रिन्यू किया जा सकता है, दोबारा से बनाया जा सकता है, और एक है यूज हो गया, खत्म हो गया, मतलब हो गया, नॉन रिन्यूएबल। तो रिन्यू जो करवाएंगे, जैसे biotic resource, forest, grazing animal सब जो होता है, ग्रासलैंड, रेगलैंड, ग्रासलैंड, ये सब एग्रीकल्चर, ये सब जो है, इसमें जरा सा गौर कीजिएगा, इसमें जरा सा गौर कीजिएगा। जैसे बायोटिक रिसोर्स या फॉरेस्ट, चलिए फॉरेस्ट पे हल्का सा एग्जांपल है। मान लीजिए कहीं जंगल था, आपने आग लगा दिया, आग लग गया तो राख बन गया, वहां लोग खेती कर लिया, और बाद में जब वहां से जाने लगा जंगल लगा के निकल लीजिए, तो दोबारा आ गया कि नहीं? अलग बात है सौ साल लगेगा लेकिन जंगल हो जाएगा। तो ये रिन्यू किया जा सकता है। और नॉन रिन्यूएबल में फॉसिल फ्यूल्स मेनली आता है, कोयला और पेट्रोलियम। एक बार जल गया तो जल गया, इसको दोबारा कोयला और पेट्रोलियम को बनाने में लाखों साल लग जाएगा, तब तक शायद हम ही लोग ना रहे, नहीं, लंबा टाइम लग जाएगा। तो natural gas, nuclear energy, biotic species, जैसे डायनासोर एक्सटिंक्ट कर गया तो कर गया, अब नहीं है, अब नहीं है, नहीं तो मिनरल्स, ये सब क्या है, नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेस है, जिसको रिन्यू नहीं किया जा सकता। एक टर्म आता है हाइड्रोस्फीयर। हाइड्रो, हाइड्रो में जहां बोले तो वाटर रिसोर्स की ये बात कर रहा है, पानी। बच्चों हाइड्रोस्फीयर में बात करें तो टोटल वॉल्यूम जो हमारे अर्थ पे वाटर का है 1.4 बिलियन क्यूबिक किलोमीटर, नहीं 1.4 बिलियन क्यूबिक किलोमीटर। ये क्या है, ये इतना वाटर हमारे कहां पे है, ये हमारे अर्थ पे है। एक सेकंड बच्चों, हेलो, हाँ हाँ जी बोलिए ना, जी जी हाँ।
यहाँ पे क्या है, तो हाइड्रोस्फीयर में वाटर, हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, वाटर। तो वाटर में क्या बताया कि अर्थ पे जो वाटर है कितना है, 1.4 बिलियन क्यूबिक किलोमीटर। लेकिन जितना भी वाटर अर्थ पे है बच्चों, आपको बता दूं 97.5% वाटर ओशियन में है, जो हमारे लिए यूजफुल नहीं है। अगर डायरेक्टली देखा जाए तो हम लोग उसको यूज ही नहीं कर सकते, तो अनससेप्टेबल टू ह्यूमन यूज। बचा कितना, 2.5% वाटर है जो फ्रेश वाटर कहलाता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, फ्रेश वाटर, जो हम लोग यूज कर सकते हैं। लेकिन इस फ्रेश वाटर में 1.97% आइस कैप, जो हम लोग बोलते हैं पोलर आइस, जो नॉर्थ आइस कैप, हाँ, अंटार्कटिका रीजन इस सब में जो है वहां पे मौजूद है, ग्लेशियर में, ग्लेशियर। मात्र 0.5% वाटर जो ग्राउंड वाटर है, जिसको जनरली हम लोग यूज करते हैं, चाहे एग्रीकल्चर के लिए में बोलिए या पीने होने के लिए, मॉइस्चर में तो बहुत ही कम है। रेस जो बच गया 0.36% डिस्ट्रीब्यूटेड है कहाँ पे, स्वाम्प में, रिवर में, स्ट्रीम में। तो रिवर इस सब में जितना भी बड़ा बड़ा गंगा नदी सब नहीं, मात्र 0.36% वाटर कंटेंट किए हुए। लैंड रिसोर्स में क्या है, बिगिनिंग ऑफ ट्वेंटी सेंचुरी में जो बताया गया था 30% लैंड एरिया इंडिया का कवर था किससे, फॉरेस्ट से, बिगिनिंग ऑफ ट्वेंटी सेंचुरी। और एंड ऑफ ट्वेंटी सेंचुरी में ये घट के कितना मात्र हो गया, 19.4, अप्रॉक्स 10% हम लोगों ने फॉरेस्ट को काट दिया, 10%, 30% था, 10% निकाल दी, नहीं तीस से ट्वेंटी पे आया, तीस से ट्वेंटी परसेंट तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो बहुत का अंतर आ गया। इतना। Out of ninety nineteen point four only twelve percent है जो डेंस है, डेंस डेंस फॉरेस्ट मात्र बारह परसेंट इंडिया में बचा है। पर कैपिटा मतलब पर हेड फॉरेस्ट इंडिया में कितना बचा है? पर आदमी पे पॉइंट ज़ीरो सिक्स, ये भी अब घट गया होगा। एक तो फॉरेस्ट काट दिया और इधर नंबर बढ़ा दिए। पॉइंट ज़ीरो सिक्स पर कैपिटा पूरे वर्ल्ड वाइड अगर बात करें तो पर ह्यूमन पे कितना फॉरेस्ट बचा है? पॉइंट सिक्स फोर हेक्टेयर, इतना ही फॉरेस्ट है। इंडिया में कितना रिकमेंड किया हुआ है? Thirty three percent forest area recommended है। नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी जो इंडिया का है, कितना फॉरेस्ट होना चाहिए? थर्टी थ्री परसेंट है। कितना? नाइनटीन पॉइंट फोर परसेंट, जिसमें बारह परसेंट ही डेंस फॉरेस्ट है। ज़रूरी थोड़े है। अब एक होता है शिफ्ट कल्टीवेशन, जूम कल्टीवेशन, जो आपको पता है बचपन में भी पढ़े थे। क्या करता था? ट्राइब पॉपुलेशन जंगल को काट दिया, आग लगा दिया, चाहे काट दिया, प्लेन बना लेता था, वहीं पे खेती उती करता था। और खेती करने के बाद जब जाने लगेगा तो वहाँ से निकल जाता था। तो इस मेजर काउज माना जाता है कि डिफॉरेस्टेशन का, फॉरेस्ट को काटना मेजर काउज। और ये जो है ट्राइब पॉपुलेशन एशिया, अफ्रीका, ओशियानिया, ये सब में ज़्यादा आपको मिलता है। झूम कल्टीवेशन भी इसी तरह का है, नहीं आग लगा देता है उसमें, और आग लगा दिया तो फायर आ गया तो राख, राख में क्या होता है? मिनरल्स, नहीं मिनरल्स को फिर यूज़ कर लेता था। इफ़ेक्ट ऑफ़ डिफॉरेस्टेशन में मेजर काउज, बस खत्म। मेजर काउज जो है यही है, मेजर काउज यही है। लेकिन और भी बहुत सारा काउज है, जैसे हम लोग घर देखिए टेबल कुर्सी बेंच, घर बनाने के लिए, ज़मीन खाली करने के लिए ज़मीन चाहिए, जगह चाहिए, तो हम लोग इतना ज्यादा अपना नंबर बढ़ा दिए कि हम लोग को ज़मीन चाहिए तो फॉरेस्ट को काटते चले जा रहे हैं, नेचुरल रिसोर्सेज को बर्बाद करते चले जा रहे हैं। अगले क्लास में फॉरेस्ट कंजर्वेशन पे कुछ बात किया जाएगा। नहीं, मात्र दो क्लास कल, कल और परसों आपका ecology समाप्त हो रहा है। क्लियर है यहाँ तक?